दोस्तों इस वीडियो हम बात करेंगे bonfida के fida coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में। करंटली कॉइन 0.274 पर ट्रेड कर रहा है। एक अच्छा ब्रेकआउट, एक अच्छा क्विक पंप इसके प्राइस में कल से अभी तक देखने को मिला है और कल से अभी तक इसके प्राइस में ऑलमोस्ट 60% से ज़्यादा का क्विक पंप देखने को मिला है। 0.20 वाले एरिया से इसने 0.317 वाला एरिया ट्राई किया और करेंटली ऑलमोस्ट 274 पर ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। आपने अगर डिप के अंदर इस कॉइन को बाय किया है तो अभी आपको एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। कहाँ तक इसकी प्राइस जा सकती है, क्या कुछ न्यूज़ निकल के आ रही है, आपको कहाँ पर सेल आउट करना है as a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नज़रें बनाए रख सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट के अंदर आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की ताकि उनको प्रॉपर गाइडेंस और स्ट्रेटेजी वहाँ पर मिल पाए और सिग्नल्स भी वहाँ पर आपको शेयर किए जाएंगे। जो नए हैं, जो क्रिप्टो में पैसा लूज़ करने से अच्छा है कि वहाँ पर कुछ फ़ी आप पे करके अच्छा नॉलेज वहाँ पर गेन कर सके, फिर आप बाद में ट्रेड करते रहें, क्योंकि बहुत सारे नए ट्रेडर जो है ऊपर की तरफ बाय करके ट्रेप हो जाते हैं। आप में से बहुत सारे लोग होंगे। करंटली कौन जीरो पॉइंट, तो जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं वो इंस्टा पर DM कर सकते हैं, इंस्टा के लिंक डिस्क्रिप्शन में और डिस्क्रिप्शन में कुछ डिटेल्स भी है। 0.274 पर ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। 15 मिनट का चार्ट ओपन है, इसने यहाँ पर 317 वाला हाई बनाया। अगर सपोर्ट एरिया की बात करें, डेली का चार्ट ओपन करते हैं तो प्रीवियसली ये कॉइन ऑलमोस्ट 3536 के अराउंड में ट्रेड कर रहा था। यहाँ पर इसको 35 वाला सपोर्ट एरिया था और ऊपर की तरफ अगर रेजिस्टेंस एरिया की बात करें तो 0.42 वाला इसको रेजिस्टेंस जोन फेस करने को मिल रहा था, वहाँ से इसको बार बार रिजेक्शन फेस करने को मिल रहा था। लेकिन इसने यहाँ पर एक अच्छी रिकवरी भी की थी, फोर यहाँ पर थ्री एट वाले एरिया से अच्छी रिकवरी की थी, लेकिन जो मार्केट में एफ टी एक्स की न्यूज़ निकल गया उसके बाद सडन डंप देखने को मिला और वहाँ पर इसने ऑलमोस्ट इसमें 50% से ज़्यादा गिरावट देखने को मिली और 0.195 वाला लो बनाया, 20 सेंट इसको सपोर्ट देखने को मिला और इस एरिया पर ही पिछले 4-5 दिन से स्टेबल है। जो प्रीवियस डंप था वहाँ पर भी प्राइस ऑलमोस्ट इसी एरिया तक गई थी और फिर जो सी पी आई इंडेक्स का डाटा निकल के आया उससे रिकवर हुआ थोड़ा सा, फिर वापस एफ टी एक्स जो है वो बैंकरप्ट हो गया तो फिर मार्केट डंप हुआ। मार्केट को फॉलो कर रहा है, ऐसा नहीं है कि इसी कॉइन में डंप देखने को मिला, ओवरऑल मार्केट मार्केट में डंप है। फिर प्राइस में 0.195 वाला लो बना और यहाँ से फिर रिकवरी देखने को मिल रही है। तो रिकवरी जो देखने को मिल रही है, कुछ अपडेट्स इनके आ रहे हैं, ये अपडेट कुछ कर रहे हैं जो डोमेन्स वगैरह ये रिलीज़ करते हैं इनकी। आप इसका यूज़ केस जो है, अगर bonfida की बात करें तो आप डोमेन्स बाय कर, कर सकते हैं। जैसे हम वेबसाइट क्रिएट करते हैं वेब टू के अंदर dot com dot O dot in जो भी है, तो हम डोमेन हमें बाय करना पड़ता है। तो इस टाइप से आप इसका यूज़ करके डोमेन बाय कर सकते हैं वेब थ्री के अंदर, N F T market market place वगैरह इस टाइप की चीज़ें अगर आप क्रिएट करते हैं तो, तो ये सोलाना ब्लॉकचेन का यूज़ करके आप कर सकते हैं कि यहाँ पर इसमें सोलाना नेम सर्विसेज जो है इसका एस एन एस, ये इसमें डॉट एस एन एस आएगा और जैसे डॉट कॉम आता है, डॉट, डॉट एस एन एस या फिर जो इथीरियम नेम सर्विसेज है वो भी एक डोमेन का काम करता है, तो डॉट ई एन एस इस टाइप का इसका यूज़ केस है। तो आने वाले दिनों में इसकी हाइप यहाँ पर अच्छी क्रिएट होगी। तो कुछ अपडेट्स ये ला रहे हैं, उस वजह से एक पंप जो है देखने को मिल रहा है। करेंटली अगर बात करें सपोर्ट एरिया की, तो यहाँ पर इसको टू ज़ीरो वाला सपोर्ट था, ऊपर की तरफ यहाँ पर इसको अगर बात करें तो ऑलमोस्ट ज़ीरो पॉइंट टू फोर वाला, टू फोर वाला रेजिस्टेंस जोन था, और ऊपर की तरफ इसको ज़ीरो पॉइंट टू नाइन वाला रेजिस्टेंस है यहाँ पर करेंटली। अगर ये टू फोर से ऊपर डेली क्लोजिंग करता है तो इसको ये सपोर्ट देखने को मिलेगा टू फोर वाला, और अगर टू नाइन से ऊपर डेली क्लोजिंग करता है तो टू नाइन वाला सपोर्ट देखने को मिलेगा। टू नाइन से ऊपर डेली क्लोजिंग करना थोड़ा सा भी मुश्किल है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि अगर आपने इस डिप को ग्रैब किया है तो अच्छा प्रॉफिट आपको देखने को मिल रहा हो। आपने ऐसा नहीं कि ट्वेंटी सेंट पर बाई कर लिया होगा, twenty one, twenty two, twenty three जहाँ पर भी बाई किया है, लेकिन अभी आपको मिनिमम ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा प्रॉफिट देखने को तो मिल रहा होगा। अब यहाँ पर अगर हम नॉर्मल ट्रेडिंग की बात करें तो जो टू सेवन वाला एरिया है ये फिफ्टीन मिनट में अगर यहाँ पर देखें तो एक नॉर्मल इसको सपोर्ट, यानी कि यहाँ से थोड़ा सा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है, यहाँ से प्राइस ऊपर की तरफ गई, यहाँ पर सपोर्ट मेंटेन किया, फिर पंप किया और फिर यहीं पर कैंडल्स जो है यहाँ पर स्टेबिलिटी देखने को मिल रही है। तो इस टाइप से अगर हम यहाँ पर देखें तो कुछ टाइम फ्रेम बाद, यानी कि हम यहाँ पर देख सकते हैं कि सेवन थर्टी या एट पी एम के अराउंड तक आपको ये कॉइन ऑलमोस्ट ट्वेंटी नाइन के अराउंड में ट्रेड करता दिख जाएगा, ट्वेंटी नाइन से लेकर थर्टी। और नाइन थर्टी क्लोजिंग का अगर हम वेट करें, फोर आवर का चार्ट अभी ओपन करते हैं तो फोर आवर की जो कैंडल्स हैं वो लगातार यहाँ पर स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल्स देखने को मिल रही है। फोर आवर में अगर हम यहाँ पर देखें तो वही two five, two, two five वाला इसको रेजिस्टेंस था, तो अब ये इसको सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो टू फाइव तक तो प्राइस नहीं आएगी, यहाँ से टू सेवन से ही पंप करके, और टू नाइन या थ्री ज़ीरो पर आपको जो प्राइस है वो नाइन एट पी एम से लेकर नाइन पी एम तक देखने को मिल जाएगी। तो जिन लोगों ने बाय किया था, ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से जिन लोगों ने बाय किया था उनके लिए टारगेट की अगर बात करें तो 0.29 वाला जो एरिया है वहाँ पर आपको प्रॉफिट बुक करना है। कितने पार्ट का? सिक्सटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट पार्ट का। जो भी आप आपने टोकन बाय किए हैं, fida token, fida coin, उसका सेवेंटी परसेंट पार्ट आपको ज़ीरो पॉइंट टू नाइन पर सेल आउट करना है। और सेकंड टारगेट रहेगा आपका ज़ीरो पॉइंट थ्री टू, जहाँ पर आपको थर्टी परसेंट पार्ट सेल आउट करना है। इस टाइप से सेवेंटी थर्टी की रेशो में आपको सेल आउट करके एक अच्छा प्रॉफिट आप बुक कर पाएंगे। दूसरा, शॉर्ट टर्म के अंदर जो लोग ट्रेड कर रहे हैं, जिनका शॉर्ट टर्म का पर्सपेक्टिव यानी कि ऑलमोस्ट टेन टू फिफ्टीन डेज, ट्वेंटी डेज या फिर वन मंथ है, तो वो लोग zero point three four, zero point three five वाला अपना टारगेट रख सकते हैं। बाकी जो लॉन्ग टर्म में होल्ड करना चाहते हैं, जिनका लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव है, अगर इस पॉइंट की बात करें लिस्टिंग के चार से छः दिन बाद इसने वन ज़ीरो सेवन यूएसडीटी वाला हाई बनाया था और उसके बाद से फिर हमें इसकी प्राइस में लगातार डंप देखने को मिला। इससे पहले जो इसमें एक अच्छा पंप था, यहाँ पर इसने one point two two USDT वाला एरिया ट्राई किया था, यहाँ पर भी हमने इसके टारगेट शेयर किए थे, वीडियो शेयर किया था।
और इससे पहले वाले टाइम फ्रेम की अगर बात करें तो ये कॉइन एक अच्छे लेवल पर यानी कि four to five six USD पर ट्रेड कर रहा था। तो लॉन्ग टर्म की अगर बात करें, one year, one and half year, two year की बात करें तो ये कॉइन आपको फोर थ्री फोर यूएसडी तक, फाइव यूएसडी तक ट्रेड करता हुआ दिख जाएगा। बाकी जो Premium Membership ज्वाइन करना चाहते हैं वो और भी जो डिटेल्स है उसके लिए इंस्टा पर डीएम कर सकते हैं, ज्वाइनिंग प्रोसीजर और क्या वहाँ पर आपको benifits देखने को मिलेंगे। मैं इसलिए ये चीज़ें आपको शेयर कर रहा हूँ क्योंकि आप क्रिप्टो में जो भी पैसा इन्वेस्ट करेंगे ten thousand, twenty thousand, fifty thousand खुद के नॉलेज से, या फिर आपको नॉलेज नहीं है लेकिन आप सोचेंगे हमें तो नॉलेज है, हम खुद से बाई कर लेंगे, बाई सेल कर लेंगे, तो आप कुछ टाइम तक प्रॉफिट बुक कर पाएंगे। लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा या तो आप हो सकता है स्टार्टिंग में ही ट्रेप हो जाए या कुछ दिन बाद एक आध महीने बाद ट्रेप हो जाए। मैं इसलिए ये चीज़ें बता रहा हूँ कि ये चीज़ें मैंने एक्सपीरियंस की है और मैंने पाँच से छः महीने एक साल भी वेट किया है रिकवरी का। तो बहुत कम फी है, आप एक बार डीएम करके सेटिस्फाई हो सकते हैं। आपको पूरी चीज़ें जेन्युइन चीज़ें शेयर करनी की, की जाएगी, वहाँ पर आपको प्रॉपर स्ट्रेटेजी सिखाई जाएगी। बाकी आप अगर नहीं भी ज्वाइन करना चाहते तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, तो डीएम करके आप बेनिफिट देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंस एडवाइस नहीं दे रहे हैं, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस टाइप के वीडियोस आपको रेगुलर बेसिस पर मिलते रहें। यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में हमारे social media account, Instagram, Twitter के लिंक हैं, उनको भी आप ज़रूर फॉलो कर लें ताकि इस टाइप की रेगुलर अपडेट्स आपको वहाँ पर भी मिलते रहें। Thank you.